हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Pani Puri के पानी की रेसिपी। तो मैं यहाँ पे एक इमली का पानी बनाई जो कि खट्टी मीठी और तीखी तीनों है, और एक मैं बनाने जा रही हूँ जो कि पुदीने का पानी है। तो ये देखिए, और इसके साथ ही मैं आलू के मसाले की भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे वाइट वाला जो मटर आता है उसे फूलने के लिए डाल दी थी। दो घंटे बाद इसे मैं अब उबालने के लिए डाल रही हूँ एक कुकर में। तो आलू और मटर दोनों को ही वॉश करके आप कुकर में डाल दें और एक कप इसके साथ ही पानी डाल के कुकर को बंद कर दें। चार से पाँच सीटी आने तक इसे कुक होने दें। तीखी वाली Pani Puri Ka Pani बनाने के लिए ये देखिए यहाँ पे कुछ धनिया है, पुदीना है, हरी मिर्च है और अदरक है। इन सारे चीज़ों को अच्छे से वॉश करके आप एक मिक्सर ग्राइंडर जार में ले लें और इसे हमें ग्राइंड करना है। ये देखिए एक बार में ये ऐसा हो जाएगा। उसके बाद हमें पता चलेगा कि इसमें कितना पानी देना है। इसके बाद इसमें हाफ कप जितना आप पानी दे दें। ये देखिए बिल्कुल थोड़ा सा पानी देना है और इसे फिर से एक बार ग्राइंड कर लें। इसका एक बिल्कुल स्मूथ एक पेस्ट बना लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से पीस चुका है। तो अब इसे एक बॉल में डाल के और उसे स्ट्रेनर पे छान लें। इसे छानने से जो भी मोटा वाला पार्ट होगा ये ऊपर ही रह जाएगा और नीचे जो उसका लिक्विड जाएगा वो बहुत ही अच्छा जाएगा और इससे टेस्ट बढ़ता है Pani Puri के पानी का। तो ये देखिए अच्छे से छन चुका है। मैं इसमें एक बार और पानी डाल के और इसे अच्छे से एक बार फिर से छान लूँगी ताकि इसका जो पूरा फ्लेवर है वो हमारे पानी में चला जाए। इसे छानने के बाद आप चाहें तो इसमें और भी पानी आप डाल सकते हैं, जितना कि आपको Pani Puri में पानी की ज़रूरत हो उतना आप और ऊपर से। लेकिन यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि हमें बिल्कुल ठंडे पानी को यूज़ करना है। मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ जो कि हम रेगुलर यूज़ करते हैं वाइट वाला, वो नमक मैं डाल रही हूँ। यहाँ पे मैं चाट मसाला पाउडर इसमें डाल रही हूँ वन टेबल स्पून। साथ ही मैं यहाँ पे अब जीरा, धनिया और मिर्च तीनों का जो भुना हुआ पाउडर आता है वो मैं डाल रही हूँ। इसे मैंने अपने घर में ही बनाया है। और साथ ही मैं हाफ़ लेमन का इसमें जूस भी डाल दे रही हूँ। तीनों को अब इन सब चीज़ों को हमें एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो अब इसमें रेड चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, पर मैं इसमें ग्रीन चिली ही पेस्ट बना के डाल चुकी हूँ, तो इससे अच्छा खासा इसमें तीखापन जो है वो आ चुका है। तो मैं अब इसमें कुछ भी नहीं डालूँगी। ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका है। इसमें अब मैं बस आइस क्यूब डाल के इसे पहले साइड कर दे रही हूँ। अब हम चलते हैं खट्टा मीठा और तीखा चटपटा पानी बनाने। तो ये देखिए मैं यहाँ पे दो कप जितना पहले पानी ले रही हूँ और इसके साथ ही ही।
थ्री टेबल स्पून मैं इसमें अब इमली और गुड़ दोनों का चटनी बना हुआ डाल रही हूँ। इन दोनों इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो अभी मैं भर भर के थ्री टेबल स्पून डाल ले रही हूँ और इसके बाद मैं इसमें जो रेगुलर नमक होता है वो मैं डाल रही हूँ और साथ ही मैं अब इसमें ब्लैक सॉल्ट भी डालूँगी। ये देखिए, साथ ही मैं इसमें अब जीरा और धनिया का जो भुना हुआ पाउडर बना हुआ है मैं उसे भी इसमें डाल दूँगी। इसमें बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, उसे हल्का सा बस क्रश करके डाल देना है। इसका जो फ्लेवर है वो अलग ही आता है। हाफ टेबल स्पून डालने के बाद अब मैं इसमें चाट मसाला पाउडर फिर से वन टेबल स्पून इसमें भी डाल दे रही हूँ, क्योंकि चाट मसाले से जो है उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए, अब इन सब चीज़ों एक बार मिक्स करके साथ ही मैं इसमें रेड चिली पाउडर भी ऐड कर दे रही हूँ। तो देखिए, ये थोड़ा तीखा भी है और ये कलर आने के लिए भी है। तो ये देखिए, इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। आप चाहें तो यहाँ पे इसमें बूंदी आप ऊपर से डाल सकते ताकि वो ऊपर से जब तैरे तो देखने में बहुत ही अच्छा लगे। ये देखिए, पानी बन के बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसमें ढेर सारे आइस क्यूब्स डाल रही हूँ ताकि पानी जो है अभी गर्मी में वो ठंडा रहे। और साथ ही मैं कुछ धनिया की पत्ती भी डालूँगी जो कि देखने में बहुत अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्ची भी काट के ऊपर से डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ये जितना तीखा होना चाहिए उतना हो चुका है। तो चलिए अब हम मसाले की तैयारी करते हैं। इधर हमारा आलू भी बॉयल होके ठंडा हो चुका है, तो मैं इसका छिलका उतार के और एक बॉल में डाल ले रही हूँ और इसके साथ ही मैं इसे फोड़ लूँगी। इसे मैश अच्छे से नहीं करना है, बस फोड़ लेना है ऐसे ही। और इसके बाद मैं इसमें जो हम रेगुलर नमक खाते हैं वो डाल रही हूँ, साथ ही ग्रीन चिली डाल रही हूँ, मैं एक ही डाल रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और डाल सकते हैं। और साथ ही मैं यहाँ पे ब्लैक सॉल्ट भी डाल रही हूँ वन फोर्थ टेबल स्पून, जो कि इसमें टेस्ट जो है वो और ज़्यादा इसका बढ़ा देगा। साथ ही इसमें मैं अभी चाट मसाला पाउडर हाफ टेबल स्पून डाल रही हूँ और इसके साथ मैं अब इसमें धनिया की पत्ती कुछ डाल दूँगी ताकि देखने में भी अच्छा लगे और इसका टेस्ट भी इससे बढ़ता है। और इसके साथ ही मैं इसमें कुछ बूंद नींबू की भी डाल दूँगी ताकि ये इसमें खट्टापन भी आ जाए। भुना हुआ जीरा और धनिया को क्रश करके इसमें डाल लेना है और इसके साथ ही अब हमें इसमें इमली का चटनी भी डाल लेना है, वो भी हाफ टेबल स्पून ही, ज़्यादा इसमें नहीं डालना है। और आप चाहें तो यहाँ पे इसमें अनियन डाल सकते हैं चॉप करके, मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि पसंद नहीं है मेरे घर में किसी को भी। आपको अगर पसंद हो तो यहाँ पे अनियन आप ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस आलू के मसाले को अच्छे से एक बार मिला लें और साथ ही इसमें आप रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। ये ऑप्शनल है, मुझे पसंद है इसलिए मैं डाल रही हूँ, आपको अगर पसंद ना हो तो नहीं डालें। ये देखिए, इसे अच्छे से एक बार मिक्स करने के बाद ये दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और साथ ही इसमें वो जो हमने उबाला था मटर को, उसे भी डाल देना है। आप ज़्यादा चाहे तो ज़्यादा डालें या फिर कम भी डाल सकते हैं। तो चलिए, ये बिल्कुल मसाला बन के अच्छे से तैयार हो चुका है। मैं यहाँ पे रेडीमेड गोलगप्पे की पापड़ी यूज़ कर रही हूँ। एक पैन को हीट कर लेना है, इसमें ऑयल डाल देना है थोड़ा ज़्यादा, और इसके बाद इसमें ऑयल को अच्छे से गर्म होने देना और साथ ही इसमें गोलगप्पा की जो पापड़ी आती है मार्केट में वो डाल के इसमें छानते जाइए। देखिए, बस कुछ ही सेकेंड में ये छन के बहुत ही अच्छे से फूला फूला हुआ गोलगप्पा निकल के तैयार हो जाएगा। तो देखिए, इसे आप जैसे ही टच करेंगे ये दूसरी साइड से अपने आप से फ्राई हो जाएगा। तो ये देखिए कितना बड़ा बड़ा सा दिख रहा है। अब मैं ऐसे इसे निकाल ले रही हूँ। ऐसे ही करके हमें सारे गोलगप्पे को छान लेना है। ये देखिए कलर भी बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो बहुत ही कम टाइम में पानी, गोलगप्पा और उसका मसाला सब कुछ बन के बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका है। तो अब आई खाने की बारी। ये देखिए मैं अब आपको दोनों पानी के साथ एक एक बार इसे तैयार करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये पहले मैं तीखी वाली और खट्टी वाली पानी जो है हमारी उससे दिखा रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल मार्केट जैसा लग रहा है ना। आप जब भी चाहे आपका मन हो तो आप बना के इसे खा सकते हैं। तो मैं दोनों तरफ से आपको दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। तो आप भी बना के खाइए और आप अपने अपनों को भी बना के खिलाइए और वीडियो अपने अपनों के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.